हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel. आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन है। आई होप आप सब अच्छे होंगे। तो आज है तीन अप्रैल तीन अप्रैल 2023 से जितने भी करंट अफेयर के महत्वपूर्ण क्वेश्चन बन सकते हैं वो हम आज के लेक्चर में डिस्कस करेंगे। तीन अप्रैल 2023 से जितने भी करंट अफेयर के क्वेश्चन बन सकते हैं और उनसे जितने भी महत्वपूर्ण फैक्ट बन सकते हैं वो हम आज के लेक्चर में डिस्कस करेंगे। आप सभी को गुड मॉर्निंग, राधे राधे, राम राम। तो आज का जो हमारा मोटिवेशन है, आज का हमारा मोटिवेशन है, किसी को कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आप किस हालात में जी रहे हैं, यानी किसी को कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आप किस हालात में जी रहे हैं, आपको खुद ही अपने हालात बदलने होंगे। यानी किसी को कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आप किस हालात में जी रहे हैं, आपको खुद ही अपने हालात बदलने होंगे। तो ये फ़ोटो ही दिखा रहा है, यानी कि किसी को कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आप किस हालत में जी रहे हैं, आपको खुद ही अपने हालात बदलने होंगे। तो चलते हैं अपने टॉपिक पर। आज है तीन यानी तीन अप्रैल दो हज़ार तेईस से जितने भी करंट अफेयर के महत्वपूर्ण क्वेश्चन बन सकते हैं वो हम आज के लेक्चर में डिस्कस करेंगे। हाल ही में विश्व बैकअप दिवस कब मनाया गया है? इकतीस मार्च को विश्व बैकअप दिवस मनाया गया है, यानी इकतीस मार्च को विश्व बैकअप दिवस मनाया गया है। तीस मार्च को अंतर्राष्ट्रीय शून्य अवशिष्ट दिवस मनाया जाता है और तीस मार्च को ही राजस्थान के स्थापना दिवस मनाया जाता है। सत्ताईस मार्च को विश्व रंगमंच दिवस और सत्ताईस मार्च को विश्व रंगमंच दिवस मनाया जाता है। पच्चीस मार्च को अजन्मे बच्चों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया जाता है। चौबीस मार्च को विश्व क्षय रोग दिवस मनाया जाता है, विश्व टीबी रोग दिवस मनाया जाता है। तेईस मार्च को विश्व मौसम विज्ञान दिवस मनाया जाता है और तेईस मौसम यानी तेईस दिसंबर को ही शहीद दिवस मनाया जाता है। बाईस मार्च को विश्व जल दिवस मनाया जाता है। इक्कीस मार्च अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस और नस्लीय भेदभाव के उन्मू नस्लीय भेदभाव उन्मूलन के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया जाता है। इक्कीस मार्च को नस्लीय भेदभाव के उन्मूलन के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, हाल ही में किस राज्य सरकार ने शिक्षा और रोजगार में 10 परसेंट ई डब्ल्यू एस कोटा अधिसूचित किया है? तो कर्नाटक सरकार ने शिक्षा और रोजगार में 10 परसेंट ई डब्ल्यू एस कोटा अधिसूचित किया है। कर्नाटक ने चौवन साल बाद संतोष ट्रॉफी जीती, यानी कर्नाटक ने चौवन साल बाद संतोष ट्रॉफी जीती है। प्रधानमंत्री मोदी ने कर्नाटक में शिवमोगा हवाई अड्डे का उद्घाटन किया है, यानी प्रधानमंत्री मोदी ने शिव कर्नाटक में शिवमोगा हवाई अड्डे का उद्घाटन किया है। अमृत नगरोत्थान योजना की घोषणा कर्नाटक सरकार ने की है। कर्नाटक के मुख्यमंत्री ने 108 नम्मा क्लिनिक लॉन्च किए हैं, 108 नम्मा क्लिनिक लॉन्च किए हैं। कर्नाटक में एशिया का सबसे बड़ा हेलीकॉप्टर कारखाना खोला जाएगा, यानी और जो है एच ए एल कंपनी द्वारा खोला जाएगा, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड द्वारा खोला जाएगा और ते तुमकुर में खोला जाएगा। कर्नाटक में एशिया का सबसे बड़ा हेलीकॉप्टर कारखाना खोला जाए खोला गया खोला जाएगा।
हाल ही में टाटा पावर ने किसे एमडी एंड सीईओ के रूप में नियुक्त किया है? तो प्रवीर सिन्हा जो हैं उनको टाटा पावर ने, उनको अभी प्रवीर सिन्हा को टाटा पावर ने एमडी एंड सीईओ के रूप में नियुक्त किया है। एनडीटीवी ने यूके सिन्हा को गैर कार्यकारी अध्यक्ष नियुक्त किया है। यूके ने एनडीटीवी ने यूके सिन्हा को। एक्सिस सिक्योरिटी का नया MD and CEO Pranav Haridasan को नियुक्त किया गया है। कॉटन कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया के सीएमडी के रूप में ललित कुमार गुप्ता को नियुक्त किया गया है। ताजिकिस्तान में संयुक्त राष्ट्र के रेजिडेंट कोऑर्डिनेटर के रूप में के आर पार्वती को नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में भारतीय रेलवे ने हाल ही में भारतीय रेलवे ने किस राज्य में 100% रेल विद्युतीकरण हासिल किया है? तो ये हरियाणा में, मैंने हरियाणा में किया है, नहीं भारतीय रेलवे ने 100% रेल विद्युतीकरण जो हासिल किया है वो किया है हरियाणा में किया है। उत्तर भारत का पहला परमाणु संयंत्र हरियाणा में बनेगा। छत्तीसवां सूरजकुंड अंतर्राष्ट्रीय शिल्प मेला फरीदाबाद में हुआ है। अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव का आयोजन कुरुक्षेत्र में किया गया है। गृह मंत्री अमित शाह ने हरियाणा की पुलिस को प्रेसिडेंट्स कलर अवार्ड दिया है, यानी यानी गृह मंत्री अमित शाह ने हरियाणा की पुलिस को प्रेसिडेंट्स कलर्स अवार्ड प्रदान किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हरियाणा की टीम अड़तालीसवीं नेशनल जूनियर वॉलीबॉल चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीता है, यानी हरियाणा की हरियाणा की जो टीम है उन्होंने अड़तालीसवीं नेशनल जूनियर वॉलीबॉल चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीता है। नेक्स्ट है हमारा, हाल ही में उत्तर प्रदेश के कहाँ सेरीकल्चर मेले का उद्घाटन किया गया है? तो ये गोरखपुर में, उत्तर उत्तर प्रदेश के गोरखपुर में सेरीकल्चर का उद्घाटन किया गया है। एससीओ की पहली पर्यटन एवं सांस्कृतिक राजधानी वाराणसी को घोषित किया गया है। उत्तर प्रदेश सरकार ने फैमिली आईडी पोर्टल लॉन्च किया है। 24 जनवरी को उत्तर प्रदेश का स्थापना दिवस मनाया गया है। उत्तर प्रदेश ने इलेक्ट्रिक वाहनों की खरीद पर रोड टैक्स और पंजीकरण टैक्स नहीं, रोड टैक्स और पंजीकरण शुल्क माफ़ करने की घोषणा की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश सरकार प्रकृति और पक्षी महोत्सव के सातवें संस्करण की मेजबानी करेगी। यानी उत्तर प्रदेश सरकार जो है प्रकृति और पक्षी महोत्सव के सातवें संस्करण की मेजबानी करेगी। हाल ही में किस राज्य सरकार ने चाय बागानों को विशेष प्रोत्साहन के लिए चौंसठ करोड़ रुपए वितरित किए हैं? तो असम सरकार ने चाय बागानों के विशेष प्रोत्साहन के लिए चौंसठ करोड़ रुपए वितरित किए हैं। पहला बोडोलैंड अंतर्राष्ट्रीय ज्ञान महोत्सव असम में हुआ है। गुलाब चंद्र कटा गुलाब चंद्र कटारिया ने असम के राज्यपाल की शपथ ली है। यानी गुलाब चंद्र जो कटारिया हैं उन्होंने असम के राज्यपाल के रूप में शपथ ली है। असम का नया डीजीपी ज्ञानेंद्र प्रताप सिंह को नियुक्त किया गया है। असम का नया डीजीपी ज्ञानेंद्र प्रताप सिंह को नियुक्त किया गया है। असम के मंत्रिमंडल ने सफाई कर्मचारी आयोग बनाने के लिए असम के मंत्रिमंडल ने सफाई कर्मचारी आयोग बनाने के लिए विधेयक को मंजूरी दी है।
नेक्स्ट हमारा, हाल ही में किस राज्य ने स्पेस सिस्टम डिज़ाइन वेब यानी किस राज्य सरकार ने स्पेस सिस्टम डिज़ाइन लैब का उद्घाटन किया था? गुजरात सरकार ने किया है। गुजरात सरकार ने स्पेस सिस्टम डिज़ाइन लैब का उद्घाटन किया है। सोनिया यानी जस्टिस जो है सोनिया गोकानी को गुजरात के हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश बनी हैं। राष्ट्रीय बाल विज्ञान विज्ञान, राष्ट्रीय बाल विज्ञान कांग्रेस अहमदाबाद में आयोजित हुई है। गुजरात के वर्डा, गुजरात के वर्डा डब्ल्यू एल एस को एशियाई शहरों के लिए दूसरे धार के रूप में, दूसरे घर दूसरे घर के रूप में प्रस्तावित किया गया है। गुजरात के जो बर्डा है उनको एशियाई शहरों के लिए दूसरे घर के रूप में प्रस्तावित किया गया है। गुजरात विधानसभा ने अना अनाधिकृत गुजरात गुजरात विधानसभा ने अनाधिकृत विकास नियम नियमितीकरण विधेयक पारित किया है। अडानी न्यू इंडस्ट्रीज ने मुंद्रा यानी गुजरात में भारत का सबसे बड़ा टरबाइन स्थापित किया है। नेक्स्ट है हमारा, हाल ही में हीरो मोटोकॉर्प ने का यानी हाल ही में हीरो मोटोकॉर्प का सीईओ किसे नियुक्त किया गया? तो निरंजन गुप्ता जो है उनको हीरो मोटोकॉर्प का सीईओ नियुक्त किया गया है। अभी हाल ही में यानी निरंजन गुप्ता को हीरो मोटोकॉर्प का सीईओ नियुक्त किया गया है। बीपीसीएल का अध्यक्ष एवं प्रबंध निदेशक जी कृष्ण कुमार को नियुक्त किया गया है। टीसीएस का सीईओ के कीर्तिवासन को नियुक्त किया गया है। हनीवेल के सीईओ के रूप में विमल कपूर को नियुक्त किया गया है। पीएफआरडीए का अध्यक्ष दीपक मोहंती को नियुक्त किया गया है। नीति आयोग के जो सीईओ हैं बी we are Subramaniam को, यानी नीति आयोग के जो सीईओ हैं उनको नीति आयोग के जो सीईओ हैं बी we are Subramaniam को अपॉइंट किया गया है। और नीति आयोग के उपाध्यक्ष कौन है? सुमन बेरी नीति आयोग के उपाध्यक्ष हैं। नेक्स्ट है हमारा, हाल ही में दुनिया का तीसरा और भारत का दूसरा सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम कहाँ बनेगा? ये बनेगा राजस्थान के जयपुर में बनेगा। यानी दुनिया का तो तीसरा होगा और इंडिया का दूसरा, यानी भारत का दूसरा और विश्व का तीसरा स्टेशन, तीसरा स्टेडियम होगा तो वो राजस्थान में बनेगा तीस मार्च को। और सबसे बड़ा जो विश्व स्टेडियम है वो मोटेरा स्टेडियम है, वो अहमदाबाद में है। सबसे बड़ा स्टेडियम है, विश्व का सबसे बड़ा स्टेडियम मोटेरा स्टेडियम है, वो अहमदाबाद में है। दूसरा है जो विश्व में है वो मेलबर्न है, मेलबर्न ऑस्ट्रेलिया में है। तीस मार्च को राजस्थान का स्थापना दिवस मनाया गया है। भारत की पहली व्यवहार प्रयोगशाला जयपुर में स्थापित की जाएगी। एमएसएमई औद्योगिक प्रदर्शनी, एमएसएमई औद्योगिक प्रदर्शनी और मेले का उद्घाटन कोटा में हुआ है। अठारहवीं विश्व सुरक्षा कांग्रेस जयपुर में आयोजित की गई है। कोटा में विज्ञान केंद्र और तारामंडल का निर्माण किया जाएगा। कोटा में विज्ञान केंद्र और तारामंडल का निर्माण किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, हाल ही में किस राज्य सरकार ने लेक डेवलपमेंट प्रोग्राम जारी किया है? तो तेलंगाना सरकार ने लेक डेवलपमेंट प्रोग्राम जारी किया है। तेलंगाना सरकार ने लेक डेवलपमेंट प्रोग्राम जारी किया है, तेलंगाना सरकार ने इसको जारी किया है।
तेलंगाना में क्षमता कुंभ शुरू हुआ, यानी तेलंगाना में क्षमता कुंभ शुरू हुआ है। तेलंगाना पुलिस महानिदेशक के रूप में अंजनी कुमार ने पदभार ग्रहण किया, यानी तेलंगाना पुलिस महानिदेशक के रूप में अंजनी कुमार ने पदभार ग्रहण किया है। तेलंगाना सरकार ने आसरा पेंशन शुरू की है, यानी तेलंगाना जो सरकार है उसने आसरा पेंशन सर, आसना पेंशन शुरू की है। हैदराबाद ने वर्ल्ड ग्रीन सिटी अवार्ड 2022 जीता है, यानी हैदराबाद ने वर्ल्ड ग्रीन सिटी अवार्ड 2022 जीता है। हैदराबाद में नीम के पेड़ों की पत्तियाँ, हैदराबाद में नीम के पेड़ों की पत्तियाँ डाईबैक रोग से प्रभावित पाई गई हैं, यानी जो तेलंगाना में नीम के पेड़ों की पत्तियाँ हैं वो डाईबैक रोग से प्रभावित पाई गई हैं। तेलंगाना सरकार ने कांटी वेलुगु योजना को फिर से लॉन्च किया है, यानी कांटी जो वेलुगु योजना है तेलंगाना सरकार ने उसको फिर से लॉन्च किया है। तो ये थे हमारे आज के लेक्चर के क्वेश्चन। आई होप आपको हमारा लेक्चर अच्छा लगा होगा। लेक्चर अच्छा लगा हो तो लाइक करें, कमेंट करें। और आज का जो हमारा एक मोटिवेशन कोड है ये और बहुत शानदार है। भगवान कहते हैं, यानी कृष्ण भगवान कहते हैं, जब सुखी हो तो ईश्वर को मत भूलना, जब सुखी हो तो ईश्वर को मत भूलना, और जब दुखी हो तो ईश्वर पर विश्वास रखना। जब सुखी हो तो ईश्वर को मत भूलना, और जब जब दुखी हो तो ईश्वर पर विश्वास रखना। ये भगवान श्री कृष्ण कहते हैं। तो आज के हमारा लेक्चर था। आई होप आपको हमारा लेक्चर अच्छा लगा होगा। लेक्चर अच्छा लगा हो तो लाइक करें, कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करें। और अभी तक हमारे चैनल में रहे हैं, नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करें, जिससे कि आने वाले हर आने वाले हर एक लेक्चर का आपको नोटिफिकेशन समय अनुसार मिल सके। Thank you guys. जय हिंद, जय भारत।